सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा पावन बड़ी अनोखी है कि सुन लो ये कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा केदार नाथ धाम शिव का धाम है सुनो कनकन में जिसके बसता शिव का नाम है सुनो महिमा बड़े अपार है भक्ती का रंग है ये बारा जो तिरे लिंगों में से एक लिंग है मुक्ती का धाम स्वर्ग की सीड़ी है ये सुनो तुम दर्श करके इसका मुक्ती का पथ चुनो कैसे हुआ प्रकट ये धाम सुन लुशंभु का सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा इक भक्त थे नारायन जो शिव के भक्त थे खोए थे नाम रंग में वो तो विरक्त थे शिव साधना में हर पल वो लीन रहते थे रिशी कुलीन सत्युग में उनको कहते थे घर के कठिन वो साधना शिव नाम जपते थे भक्ती से फ्रसन उनकी देखो शिव भी रहते थे रहता था लब पे नाम उनके सदा शिव का सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा विश्लों के अवतारी थे एक नर भी कहाए वो साथ में थे साधना को साधने आए दोनोंने घोर तप किया लगाया था तब ध्यान बरसों बरस था तब चला देखे सकल जहान इतने बरस के बाद वो दिन ऐसा था आया फिर एक दिन दोनोंने शिव का दरश था पाया फिर शिव ने पूछा बोलो भगतों मांगते हो क्या सुना रही हूं के दार नाथ की कथा सुना रही हुँ के दारनाथ की कथा क्यूं है साधना को किया सार बताओ क्या मांगते हो मुझ से सब बात सुनाओ धन धाने से भर दू तुम्हे आबल चाहिए बोलो क्या साधना का तुम्हे फल चाहिए वो खुश थे दोनों देखके उनको दरस हुए उलजन में थे क्या मांगे दोनों मोन थे खड़े लेकिन पढ़े थी शिव ने उनकी सारी ही व्यथा सुना रही हूँ के दारनात की कथा धनकी नहीं है चाहा हमें बल न चाहिए राजा सरा जिसी वो सुख भी न चाहिए इतना ही कीजिये प्रभु मेरे दयानिधान कुछ और नहीं मांगते मांगे तुम्हारा नाम दो नाम ये तुम्हारा हमको मिल ही जाएगा जीवन ये हमारा प्रभु बदल ही जाएगा घट घट की ग्याता आप हो हम मांगे तुम से क्या सुना रही हुके दारनाथ की कथा शिव जी ने मन्शा जान ली तो हो गए प्रसन शिर सागर दे डाला दे दिया यश कधन तप था किया जहां वो शिव का धाम बन गया दोनों ही साधकों का वहा नाम हो गया सत युग में सब ने देखी थी जो शिव की थी लीला तब शिव ने अपने भर्तों को था पार कर दिया अब गुझता है साधकों का नाम सुबह शाम सुना रही हुके दारनाथ की कथा तब साधा जहां दोनों ने वो धाम का हाया द्वापर में जो तिर लिंग बना शिव की थी माया जब पांडवों ने युद किया तो धाम ये बना केदारनाथ धाम का ही नाम तब पड़ा धैसे का कुशड भाग ही के दार कहाए इस धाम की महिमा संत गुमी बताए कैसा बना ये धाम जो प्रसिद हो गया सुना रही हुके दारनाथ की कथा एक दिन जब पांडवों से रुष्ट शिव हुए छलकिया अपनों से वो देख ना सके रंग डाली रक्त से धरा सब धस्त था किया अपने ही भाईयों को कैसा त्रस्त था किया नीती के विरुद था ये रण जो उचित नहीं था तब ही तो शिव ने पांडवों पे क्रोध था किया अब क्या करे उनको कोई रस्ता न सूझता सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा तब जाके वो गए थे देखो क्रिश्न जी के पास वो सोचते थे उन से मिल के जागे थोड़ी आस तब क्रिश्न ने जानी व्यथा सब हाल पढ़ लिया मांगो शमा शिव दाता से ऐसा उन्हें कहा अब जाओ उनको जाके कैलाश पे ढूंडो मांगो शमा का दान शिव से ऐसा ही करो तब ही कटेंगे पाप तुम्हारे मिटे व्यथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा शिव जी ने तब जाने लिया आएंगे मिलने शिव ने थिली समाधि लगे तपको साधिने पांडव जो विनए करत थे वो मानते नहीं ऐसे बनेत शंकर कुछ जानते नहीं परवत गुफा में ढूंडा पाया नहीं था पार पांडव ये सोच बैठी कर लेंगे इंतिजार कैसा था भेद क्या था जो मन में छुपा था सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सारे ठीकाने ढूंडे पर शिव को ना पाया जाने कहा छुपे है कुछ समझ न आया पत्ता पत्ता छान लिया शिव नहीं मिलते ना मिले शिव तो सोच कैसे काम बनेंगे वन वन में ढूंडते उन्हें त्याग भूक प्यास ना तिन के का सहारना जागती थी आस मन में उठे विचार सोच आगे होगा क्या सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा तब आया था विचार सब ही भेस बदल लो सब छाट लो दिशा अपनी राह को निकलो तब पांडवो ने चयन की थी चार दिशाए कैसे भी हो सके वो शिव का पता लगाए बरसों बरस थे भटके बनती नहीं थी बात ये सोच के हिरदय को था पहुचा बड़ा आघात उस पीड़ा को किसी से भी कहा ना गया सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुके दारनाथ की कथा सुना रही हुँ के दार नाथ की कथा फिर श्रम का फल मिला उन्हें शिवदाता थे दिखे देखा जो भीमने उन्हें तो थोड़ा वो रुके शिव की पड़ी नजर तो वो पशु बन गए वो जान कर ही पशु के एक जुंड में घुस गए नंदी थे बने भीम तब रास्ता रोका शिव आधे भूमी में धसे जब भीमने देखा पकडा शिव को भीमने तब कुबड को छुआ सोना रही हु के दारनाथ की कथा सोना रही हु के दारनाथ की कथा सोना रही हु के दारनाथ की कथा शक्ती दिखाई भीमने और पीठे ना छोडी फिर शिव ने देखा भीम कोथी साधे ना तोडी तब आये चारो भाई आके शमा मांगते ना रोश वो थमता था तब शिव न मानते बोले दया निधान सुन लो अब शमा करो कर दो कृपा द्रिष्टी भोले तुम दया करो तब विनै सुन लिशिव ने उन्ही कर दिया शमा सुना रही हो के दारनाथ की कथा सुना रही हो के दारनाथ की कथा सुना रही हो के दारनाथ की कथा पाकर्शमा का दान उनके पाप कट गए द्रिष्टी जो शिव ने डाली सारे दुखडे मिट गए जहां पीठ को था पकड़ा वो धाम कहाए वहीं जो तिरी लिंग शिव का बना ग्रंथ बताए धामों में सबसे शिष्ट है छोटा ये चार धाम कण कण में बस रहा है यहां शिव जी का नाम इस धाम से जाता है बैकुंठ का रस्ता सुना रही हु के दार नाथ की कथा सुना रही हु के दार नाथ की कथा सुना रही हु के दार नाथ की कथा सदियों बरस जो बीत जीन धाम ये हुआ तब शंक्राचार जीन आके कदम रखा सारे ही जीनों द्वार का निर्मान कराया इस शिव के प्यार धाम को था फिर से सजाया तब से के दार नाथ है शिव जी का पावन धाम गंगा से भी निर्मल सुनों पावन बड़ा अस्थान वो तर गया समझो जिसको दरस है हुआ सुना रही हु के दार नाथ की कथा सुना रही हु के दार नाथ की कथा सुना रही हु के दार नाथ की कथा मन्दा की नी नदी है बहती जिसके किनारे जहां पंच न दिया मिल के बही खोब नजारे ग्रंथों नी इसको छोटा चार धाम कहाया मुक्ति को प्राप्त करता है जो यहां आया इस धाम के दर्शन को आते भक्त जो सारे बोले के खिरपा पाते शिव ही काज सवारे और क्या है इस धाम की सुन लो विशेशता सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुन का प्रयाग है मंदिर बड़ा विशेश सुन्दर बड़ा विशाल है जो लाखों में है एक इस धाम में हुआ सुनो शिव पार्वती विवा जहां भावरी पड़ी वो हरे जी का धाम था मंगल मिलन हुआ यही धाम में सुनो ये धाम भी विशेश है आगे कथा सुनो सुनाओ तुमको आगे सारे धाम की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा बारा है जो तिर लिंगों में ये पाचवा विशेश ये शिव का प्रिया धाम है ये लाखों में है ए मंदिर है यहां विश्नु का कहते हैं बदरिनार उसका भी कर लो दर्शन बन जाए सारी बार लक्ष्मी के साथ बैठे है शी विश्नु मोरे राम जिनके चरन को पूझता है देखो जी जहान तुम बोलो जी जैकारा शिव विश्नु नाम का सुना रही हूं के दारनाथ की कथा सुना रही हूं के दारनाथ की कथा सुना रही हूं के दारनाथ की कथा धड़ से उपर भाग काठ मांडो में हुआ पशुपती नाथ है मंदिर जहां बना शिव की भुजाई जाके गिरे तुंगनाथ में मुख गिरा था रुद्रनाथ सुन लो बात ये जटा गिरी कल पेश्वर का धाम वो बना तब जाके पंच के दार धाम भी हुआ इतिहास जानता है ये सची बात जी सुना रही हुँ के दार नाथ की कथा सुना रही हुँ के दार नाथ की कथा सुना रही हुँ के दार नाथ की कथा यहां चारो भव्य मंदिर है धाम सब बने सबकी मुराद होती पूरी ध्यान सब धर पूजा करे जो दर्श करे शिव को मनाए खुशियों का खजाना यहां से लेके वो जाए शिव धाम की महिमा निराली कर लो ना दर्शन भर जाएगा खुशियों से देखो मह के गांगन भर देंगे जोली सब की मेरे भोली नाथ जी सुना रही हुके दार नाथ के कथा सुना रही हुके दार नाथ के कथा ताल वासुकी का मंदिर यहां बना विश्णू नारायन देव ने ये सिद्ध था किया असनान करके शुद्ध किया देखो जील को दीवस रक्षा बंधन पे काज शुब किया तब से ही देखो जील में जो भी नहाए हर पाप कटे उसके जल में दुखड मिटाए कर लो स्नान भग तो मिट जाएगी व्यथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सुना रही हुके दार नाथ की कथा सामाधी शंक्राचारे की भी है यहाँ बनी साधी थी तपस्या यहाँ पूजा यहाँ कीनी मंदिर बना है भव उनका देखो आलिशान इस धाम पे बना है देखो उनका भी अस्थान जो करता इसका दर्शन वो ग्यान से भरता आशम अचारे जी का है जो सुख के है करता तपकी है यह भूमी यहाँ सुन लो जी सब कथा सुना रही हु के दारनाथ की कथा सुना रही हु के दारनाथ की कथा सुना रही हु के दारनाथ की कथा अगस्ते मुनी धाम बड़ा यहाँ निराला उनका भी है आशिरम यहाँ पिविशाला शिव धाम के संग में बना है गौर कुंड धाम गौरा ने किया तप्था जहाँ है वो ही अस्थान दर्शन जो करन धाम के इस कुंड में आते जगते हैं सोए भाग देखो यहाँ नाहा के शिव गौरा मन सा पूरी करते जो सुने कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा सब धाम पे जाके जो के दार नाथ ना जाते पूरी नहोती आतिरा ये ग्रंथ बताते सब धाम का दर्शन करो और सुख सभी पाओ पहले के दार नाथ के दर्शन को तो माओ कर लोगी दरश विपदा सारी मिटिती जाएगी नुक्ती के पथ की पौड तुमको खुद बुलाएगी हर धाम हर जगा में शिव का नाम है बसा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा सुना रही हूँ के दार नाथ की कथा भैरव ब्रकुंटेनाथ का मंदिर भी यहां है इनकी भी होती पूजा ऐसा नियम बना है जब शीत काल होता और कपाट न खुलते कहते हैं रक्षद्वार की हैं भैरो जी करते पूजन है इनका होता यहां मंगल शनीवार शिव का ही रूप भैरो नात बोलो जै जैकार कहते हैं इनको लोग है रखवाला धाम का सोना रही हो के दार नात की कथा सोना रही हो के दार नात की कथा सोना रही हो के दार नात की कथा हमने सुनाई दिव्य कथा आपने सुनी शिव धाम के महिमा ये ऐसी देखी ही नहीं हो जाते प्रसन भोले नात सहज भाव से मन चाहि तुम करालो मेरे भोले नात से एक लोटा जल चढ़ा दो ये तो मान जाते हैं किसके है मन में क्या ये पल में जान जाते हैं महिमा निराली जग से मेरे ओगड नात की सुना रही हु के दार नात की कथा सुना रही हु के दार नात की कथा गाथा लिखी क्रपा से जो भी तुमको सुनाई के दार नात का दरस ये कर लो ना भाई इनकी दया मिलेगी जग में सब ही पाओगे सुखों से देंगी भर ये तुम जो गाथा गाओगे दीपक ने लिखी कथा सुन लो लगा के ध्यान भोले से बंधी दिव शक्ती की है बड़ी आस मिलती रहे क्रिपाह में बस भोले नात की सुना रहे हु के दार नात की कथा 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 सुना रहे हु के दार नात की कथा